हेलो दोस्तों, welcome to E education channel. दोस्तों आज जो हम नोटिफिकेशन लेके आए हैं और इसमें जो है दो प्रोफाइल की वैकेंसी है, राइट। अच्छी खासी इसमें वैकेंसी, नंबर ऑफ वैकेंसी है, राइट। और ये रिलीज किया गया है उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा, राइट। इसमें हम जानेंगे एग्जामिनेशन पैटर्न, फुल नोटिफिकेशन दोस्तों इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं। और सैलरी स्ट्रक्चर जो है देखिए पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक सैलरी है, राइट। इसमें तो इसमें अच्छी अपॉर्चुनिटी है करियर बनाने का इस जो है इस वैकेंसी में। जो एलिजिबल है तो डेफिनेटली आप अप्लाई कीजिए इस प्रोफाइल के लिए। और जो इसमें एलिजिबल नहीं है उनके लिए वीडियो के लास्ट में तीन और नोटिफिकेशन होगा जो कि ग्रेजुएट होल्डर के लिए ही होगा, डिप्लोमा होल्डर के लिए ही होगा। तो आप जो है इनके अलावा उन तीनों ऑर्गेनाइजेशन में भी अप्लाई कर सकते हैं जो कि वीडियो के लास्ट में स्क्रीन पे आपको मिल जाएगा, राइट दोस्तों। तो चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन में। और उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप ई एजुकेशन चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन या फिर अगर आपको अभी Excel M S Excel series start हुआ है तो आप वहां ज्वाइन करके एम एस एक्सेल जो है वो आप सीख सकते हैं जीरो लेवल से एडवांस से कॉर्पोरेट लेवल तक, राइट। तो अभी क्लास स्टार्ट है। तो और Telegram या इंस्टा पे जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया, आप जुड़ सकते हैं। ये देखिए उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, इसमें वैकेंसी निकली हुई है। यहाँ पे देखिए इसमें जो है मानचित्रकार, राइट, जो आपका इसमें ये देखिए Cartographer एंड Drafter या Drafter या Surveyor, तो Cartographer एंड जो है Drafter जो प्रारूपकार के लिए साठ वैकेंसी है और पंद्रह वैकेंसी जो है आपका ये Surveyor के लिए है, राइट। स्टार्टिंग डेट है छब्बीस जुलाई से, ये छब्बीस जुलाई की ये रिलीज हुआ है नोटिफिकेशन एंड तीन अगस्त से सोलह अगस्त तक आप जो है अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। अट्ठारह सितंबर तक जो है आप पे कर सकते हैं। जो रिटर्न एग्जामिनेशन इसमें होने वाला है, जो कि सिर्फ रिटर्न एग्जामिनेशन ही होगा, दूसरा जो है और कोई मोड नहीं है रिक्रूटमेंट प्रोसेस का, interview and kind of screening ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ एक रिटर्न एग्जामिनेशन आपका होगा जो कि दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में होगा, राइट। अब दोस्तों इसमें eligibility criteria and rest of other thing हम डिस्कस कर लेते हैं, आप स्किप मत कीजिएगा ताकि आपको जो है फॉर्म फिलिंग करते वक्त कोई भी डाउट ना रहे, सारा कुछ कवर करेंगे। तो चलिए देखते हैं इसमें। यहाँ पे देखिए आप जो है ये आ, अगर कोई डाउट होता है तो यहाँ व्हाट्सअप नंबर दिया गया, टोल फ्री नंबर दिया गया एंड ईमेल आईडी दिया गया है, तो आप इस पे जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। आइदर आप मुझे डायरेक्ट कमेंट कीजिए, मैं आपको तुरंत रिस्पॉन्स करूँगा। हार्डली आपको जो है कितना भी लेट हो चौबीस घंटा लगेगा। यहाँ पे देखिए जो जो आपका मानचित्रकार है, राइट, Cartographer जो है इसमें, तो इसमें वन वैकेंसी है, ये आपका संस्कृत निर्देशालय में है वन वैकेंसी, और दूसरे डिपार्टमेंट दूसरा वैकेंसी है, अच्छी वैकेंसी है। इसमें देखिए सैलरी स्ट्रक्चर जो है इसमें twenty nine thousand two hundred से ninety two thousand three hundred तक है, अट्ठारह से बयालीस एज रखा गया है।
और एज कैसे कैलकुलेट करना है, जो डेड मार्क है एज का, डेट का, वो मैं बताऊंगा, राइट। इसमें देखिए आपका जो है माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश या उत्तराखंड से हाई स्कूल उत्तीर्ण, ये कंपलसरी किया तो यहाँ एलिमिनेशन हो जाता है अदर स्टेट वालों का, बट जो है अदर जो है प्रोफाइल उसमें नहीं है, राइट। और वीडियो क्लास में जो तीन Notification है उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी देखते हैं पूरा Notification कि किसी प्रोफाइल में है या अदर स्टेट वाले के लिए या नहीं। तो और उसके बाद इसमें मांगा है डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग से, राइट, और इसमें रिटर्न एग्जामिनेशन होगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपका मानचित्रकार जो है वन विभाग में 27 वैकेंसी है सेम प्रोफाइल का, जिसमें कि आपका यहाँ पे देख सकते हैं इसमें 11 वैकेंसी यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद उसके बाद 13 वैकेंसी अदर्स के लिए है, राइट। यहाँ पे ब्रेकअप दिया गया है, डिफरेंटली एबल के लिए कोई, एक्स सर्विसमैन के लिए कोई नहीं, ऑर्फनेज के लिए वन वैकेंसी है। यहाँ पे टोटल जनरल के लिए सात वैकेंसी रखी गई है, सत्रह वैकेंसी टोटल जनरल के लिए है, राइट। अब सैलरी स्ट्रक्चर पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक है, अठारह से बयालीस एज रखा गया है। इसमें भी सेम जो डिप्लोमा मांगा है दोस्तों सिविल इंजीनियरिंग से, राइट। और यहाँ पे देखिए आपका मानचित्रकार फिर से सोलह वैकेंसी है, ये एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में है, इसमें सत्रह वैकेंसी है, राइट। और यहाँ पे सैलरी स्ट्रक्चर सेम है और इसमें जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सेम है आपका, राइट। और इसमें जो है आपका सेम आपका मांगा है, इसमें मानचित्रकार जितना है सिविल इंजीनियरिंग मांगा है, डिप्लोमा एटलीस्ट, राइट। अब यहाँ पे देखिए दूसरा जो है मानचित्रकार जिसमें दस वैकेंसी है, यहाँ पे दिया गया है देहरादून में वन वैकेंसी, हरिद्वार में टू वैकेंसी, रुड़की में वन वैकेंसी, काशीपुर में जो है आपका यहाँ पे वन वैकेंसी, हल्द्वानी में वन वैकेंसी, राइट। उसके बाद नैनीताल में वन, ऋषिकेश में वन, पौड़ी में वन वैकेंसी एंड कोटद्वार में वन वैकेंसी, ये टोटल दस वैकेंसी है, राइट। अब यहाँ पे देखिए कोटद्वार टोटल यहाँ पे देखिए सैलरी स्ट्रक्चर उनतीस हज़ार दो सौ से लेके बिरानवे हज़ार तीन सौ तक सैलरी स्ट्रक्चर है मानचित्रकार के लिए, और अठारह से बयालीस एज दिया गया है। इसमें जो है डिप्लोमा या आईटीआई मांगा है इंटरमीडिएट किसी भी राज्य से, इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ देखिए राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त बोर्ड या संस्थान से इंटरमीडिएट उत्तीर्ण एंड डिप्लोमा या आईटीआई हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ देखिए प्रारूपकार जो कि यहाँ पे Drafter है उनके लिए पाँच वैकेंसी है। लघु सिंचाई विभाग में पाँच वैकेंसी है, पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक सैलरी स्ट्रक्चर, अट्ठारह से बयालीस एज है। अब यहाँ पे देखिए आपका इसमें उत्तर प्रदेश, इसमें भी उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे।
राइट। तो इसमें जो है आपका जो हाई स्कूल है उसको क्वालिफाई करने के बाद इसमें जो है और कुछ नहीं मांगा है, राइट। इसमें सिर्फ रिटर्न एग्जामिनेशन, इसमें देखिए आईटीआई मांगा है या diploma holder, ITI diploma holder जो है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, राइट। 18 से बयालीस ए, बयालीस एज रखा गया है। और Surveyor के लिए 15 वैकेंसी है जो है जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में 35,400 से लेके 1,12,400 तक सैलरी स्ट्रक्चर है। और इसमें जो कि Surveyor में जो है इसमें 2 ईयर का डिप्लोमा या सिविल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं, राइट। और इसमें सभी में जो है आपका 100 नंबर का जो है 2 घंटे का एमसीक्यूज टाइप पेपर होगा, जिसमें कि आपका निगेटिव मार्किंग भी है, हर एक क्वेश्चन जो है 1 नंबर का होगा, राइट। और जो है इसमें टेक्निकल क्वेश्चन पूछे जाएंगे। 1 जुलाई 2021 जो है ये मार्क है, ये डेट का मार्क है जहाँ के आपका बर्थ डेट कैलकुलेट होगा, जो कि टोटल एज कैलकुलेट होगा, राइट। और टेक्निकल इसमें क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों। अब यहाँ पे देखिए शुल्क जो है थ्री हंड्रेड रुपीज़ जनरल के लिए एंड अनुसूचित जाति, जनजाति और दिव्यांगजन के लिए डेढ़ सौ रुपया एप्लीकेशन फ़ी है। और जो है रिजर्वेशन सिर्फ उत्तराखंड के कैंडिडेट को ही एप्लीकेबल होगा। आप ये जो है ऑनलाइन पे कर सकते हो। सो दोस्तों, अगर आपको इसमें कोई डाउट होगा तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपको रिस्पॉन्स करूंगा। अभी जो स्क्रीन पे 3 Notification दिख रहा है इसको देखें और इसमें भी अप्लाई करें ताकि आपको 4 ऑप्शन मिले, right. So all the best, thank you for watching this video. अगर पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें इस वीडियो को और ये Education चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video, all the best for your selection process. Thank you दोस्तों।